पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज यूपी के दौरे पर आ रहे हैं, जहां प्रदेश आगमन पर पीएम नरेंद्र मोदी सबसे पहले बुद्ध पूर्णिमा पर कुशीनगर में महापरिनिर्वाण स्थली पर बुद्ध की वंदना करने पहुंचेंगे। इसके बाद राजधानी लखनऊ में योगी मंत्रिमंडल के साथ महत्वपूर्ण बैठक करेंगे, जहां केंद्र सरकार की लोक कल्याणकारी नीतियों पर चर्चा होगी। योगी कैबिनेट के साथ मीटिंग के बाद पीएम नरेंद्र मोदी मंत्रियों के साथ डिनर मीटिंग करेंगे। डिनर का आयोजन सीएम योगी के सरकारी बंगले पर होगा। पीएम के आगमन से पहले ही सभी मंत्रियों को लखनऊ पहुंच जाने के निर्देश दिए गए हैं। ये दूसरा मौका है जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूपी के सीएम योगी के साथ डिनर करेंगे। बता दें कि पीएम मोदी उत्तर प्रदेश के विकास और प्रदेश की कानून व्यवस्था में और अधिक सुधार के लिए सरकार के जिम्मेदारों को आश्वासक दिशा निर्देश दे सकते हैं। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। गौरव, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूपी के दौरे पर रहेंगे, उससे पहले वो नेपाल भी जा रहे हैं। आज क्या कुछ कार्यक्रम है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के?
देखिए, नरेंद्र मोदी नेपाल के दौरे पर हैं और वो नेपाल पहुंच चुके हैं और वहां पर उनके जो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं शेर बहादुर देउबा, उन्होंने स्वागत किया है। और वहां पर आज जो नरेंद्र मोदी हैं, जो भारत के प्रधानमंत्री हैं, वो भगवान बुद्ध की 2566वीं जयंती पर वहां पर नेपाल पहुंचे हैं। लुम्बिनी में उनका स्वागत हो रहा है और वहां पर लगभग लगभग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 5 घंटे 20 मिनट रहेंगे, जहां पर वो लुम्बिनी में भारतीय मठ के शिलान्यास भी करेंगे और साथ ही साथ वहां पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन केंद्र है, वहां पर 5000 लोगों को संबोधित भी करेंगे। इसके अलावा अगर नरेंद्र मोदी वहां पर नेपाल में मायादेवी मंदिर में भी 1 घंटे करीब रहेंगे, वहां पर सरोवर की परिक्रमा भी करेंगे। इसके अलावा वो अशोक स्तंभ भी जाएंगे। तमाम बड़ा कार्यक्रम है। इसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लगभग लगभग 6 बजे लखनऊ पहुंचने की संभावना है, जहां पर वो मंत्रियों को सुशासन का पाठ भी पढ़ाएंगे और साथ ही साथ यूपी की रिपोर्ट भी लेंगे और उनका रात्रि भोज का कार्यक्रम भी लखनऊ में है।
जी गौरव, आज जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लखनऊ आ रहे हैं तो सभी मंत्रियों से मुलाकात करेंगे और खास तौर पे निर्देश दिए गए थे कि सभी मंत्री अपना RT-PCR जांच करा ले और साथ ही साथ डिनर का भी कार्यक्रम है।
जी
किस तरह से देखते हैं इसे, कितना महत्वपूर्ण है सभी मंत्रियों के साथ पीएम का बैठक करना?
जी देखिए, आरटीपीसीआर टेस्ट की बात करें, कोरोना का समय चल रहा है और हमेशा से ही जो बड़ी मीटिंगें होती हैं सरकारी या जो भी बड़ी मंत्रिपरिषदों की मीटिंग होती है, उनमें कहा जाता है कि अगर कोई बड़ा मंत्री आ रहा है या प्रधानमंत्री आ रहा है तो उनके दौरे को मंत्री हमेशा आरटीपीसीआर रिपोर्ट लानी पड़ती है और सभी मंत्रियों को आदेश दिया गया कि 16 मई तक वो अपनी करंट की आरटीपीसीआर रिपोर्ट लेकर आए। और साथ ही साथ मंत्रियों को भी ये कहा गया था कि सभी लोग लगभग लगभग 3 से 4 दिन अभी लखनऊ में ही रहेंगे और इस दौरान मंत्री अपने 100 दिन का कार्यकाल और साथ ही साथ 6 माह की कार्य योजना, यानी 6 माह की आने वाले समय में क्या कार्य योजना रहेगी उसका भी रिपोर्ट लाएंगे। और मंत्रीवार सबको 5-5 मिनट का समय दिया जाएगा इसको अपनी बात रखने के लिए। और साथ ही साथ जिन मंत्रियों को मंडलों का मंडल प्रभारी के रूप में दौरा करने को कहा गया था उसकी रिपोर्ट भी वो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने प्रस्तुत करेंगे और बताएंगे। उसके बाद वहां पर चूंकि 2024 चुनाव है और 2024 चुनाव के चलते हुए यहाँ पर ये बात बताई जा रही है कि जो विधानसभा चुनाव के दौरान भाजपा द्वारा जो लोक कल्याण संकल्प पत्र जारी किया गया था उसको 2024 तक ही पूरा करने की संभावना है, यानी 3 साल हम और एक्सटेंड लेके चलेंगे। और जितना भी संकल्प पत्र हमने विधानसभा चुनाव 2022 के लिए किया था उत्तर प्रदेश की जनता से, उसको 2024 में पूरा करने की यहाँ पर व्यवस्था बनाई गई है। और इसी के तहत लगातार ऐसे कार्यक्रम हो रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मंत्री साहब बैठक भी लेंगे, उनकी रिपोर्ट कार्ड भी देखेंगे, रात्रि भोज भी लेंगे और लगभग लगभग उनका 3-3 घंटे का कार्यक्रम राजधानी लखनऊ में रहेगा।
जी गौरव, लखनऊ तो आ रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, क्या वो वाराणसी अपने संसदीय क्षेत्र भी जाएंगे और रामलला के दर्शन करने भी जा सकते हैं?
ठीक, अभी ऐसी कोई कार्य योजना नहीं है। रात को 9 बजे वह दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे, लगभग 6 बजे यहाँ पहुंचेंगे। लगभग लगभग 3 घंटे का उनका लखनऊ में कार्यक्रम है, जिसमें लगभग लगभग 45 मिनट उनका आरक्षित रखा गया है। और आरक्षित रखने के साथ साथ बैठक भी करेंगे, रात्रि भोज भी करेंगे, मंत्रियों से कई बार बैठक भी लेंगे। और बैठक लेने के साथ साथ जो उनकी जो विधानसभा चुनाव के चलते जो कहा गया था कि हम अपना जो लोक कल्याण संकल्प पत्र उसको पूरा करने की बात कही गई थी, इसको 2024 को किस तरह पूरा कर सकते की कार्ययोजना भी देखेंगे।
जी
साथ ही साथ सभी विभागों के 100 दिन और 6 माह की कार्ययोजना है जो मंत्रियों की, वो भी देखा जाएगा। और साथ ही साथ जो मंत्री मंडल प्रभारी के रूप में अलग अलग जिलों का भ्रमण कर रहे हैं उनकी रिपोर्ट भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा देखी जाएगी और उनको बताया जाए किस तरह प्रशासन करें और आम जनता के बीच जगह बनाएं, क्योंकि चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है। और 2024 चुनाव को लेते हुए यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी भविष्य में भी उत्तर प्रदेश के दौरे पर आ सकते हैं।
जी गौरव, जब पीएम लखनऊ पहुंचेंगे तो उनके स्वागत के लिए कौन कौन मौजूद रह सकता है एयरपोर्ट पे?
देखिए, एयरपोर्ट की अगर हम बात करें तो पीएम मोदी जहाँ लखनऊ पहुंचेंगे लगभग लगभग 6 बजे के लगभग, 5:30 बजे के लगभग वो अमौसी एयरपोर्ट पहुंचेंगे। और अमौसी एयरपोर्ट पहुंचने पर उनके स्वागत में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, केशव प्रसाद मौर्य, संदेश सिंह जैसे तमाम बड़े नाम रहेंगे। साथ ही साथ संयुक्ता भाटिया वहां पर रहेंगी। तो ये तमाम लोग वहां पर रहेंगे, उनका स्वागत करेंगे। स्वागत करने के बाद उनका सीधा कार्यक्रम मुख्यमंत्री आवास में 5 कालीदास जो कि मुख्यमंत्री का आवास है, वहां पर कार्यक्रम रहेगा, वहां बैठक होगी और रात्रि भोज भी होगा।
जी
और लगभग रात को 9 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगे।
जी जी गौरव, तो 6 से 9 बजे के बीच क्या रूट भी डाइवर्ट किए जा सकते हैं प्रधानमंत्री की मौजूदगी को देखते हुए?
नहीं, रूट तो डाइवर्ट होता ही होता है हमेशा। जब विशिष्ट कोई आता है, लखनऊ आगमन होता है तो रूट तो डाइवर्ट होते हैं, डाइवर्जन किया भी गया है। अमौसी एयरपोर्ट से लेके और प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री आवास तक 5 कालीदास मार्ग तक जो रूट है वो डाइवर्ट किए गए, एक सीधा रास्ता बनाया गया है, वो कैंट के रास्ते यहाँ पर होते हुए आएंगे और वहां पर रूट डाइवर्जन किया गया है। जो तेलीबाग वाला रास्ता है उसको भी रोक के रखा जाएगा। और साथ साथ जब कोई विशिष्ट अतिथि आता है, जब उसकी पिकेट गुजरती है, उसकी फ्लीट गुजरती है, तो उसके बारे तमाम बंदोबस्त यहाँ पर कराए गए और लगातार इसको लेकर बंदोबस्त किए जा रहे हैं, क्योंकि राजनाथ सिंह भी लखनऊ में है और इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी आज लखनऊ आ रहे हैं। निश्चित रूप से यहाँ पर ट्रैफिक व्यवस्था पूरी तरह से व्यवस्थित करके की गई है।
जी गौरव, अगर बात करें जिस तरह से प्रधानमंत्री के आने के उपलक्ष्य में कई खास कार्यक्रम भी किए जाते हैं, सजावट में भी बदलाव किया जाता है, तो मार्गों पे किस तरह से बदलाव देखने को मिलेगा? तिरंगे रंग की रोशनी करने की, लाइट लगाने की, एलईडी लाइट लगाने की बात कही गई थी, तो ऐसा क्या कुछ देखने को मिल सकता है आज?
तिरंगी रंग की रोशनी लगाने की लाइट की बात यहाँ पर की गई है, पर अभी जो तिरंगा रंग की रोशनी बात है वो तो व्यवस्थित रूप से लगे लगातार सब जगह लाइट लगाने की बात की गई है और कहाँ कहाँ लाइट लगाई गई है ये तो शाम को निश्चित रूप से देखने को पता चलेगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यूपी दौरा हमेशा से अहम रहता है, पर अभी यूपी दौरे पर नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो नेपाल जा रहे हैं, नेपाल पहुंच चुके हैं, नेपाल पर बड़े कार्यक्रम में शामिल होंगे।
जी।
केवल 3 घंटे का मैच कार्यक्रम है और 3 घंटे कार्यक्रम के लिए जो समय होता है उससे 5 घंटे पहले ही रूट डाइवर्जन किया जाता है। हालांकि रूट डाइवर्जन की जो सूचना है वो समाचार पत्रों के माध्यम से लोगों को बता दी जाती है कि यहाँ पर रूट डाइवर्ट रहेगा और लोग उस तरफ ना जाएं। और निश्चित रूप से यहाँ पर जिस तरह से लगातार कहा जा रहा है कि व्यवस्थित कर रहा है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर 6 बजे पहुंचेंगे, उस हिसाब से रूट डाइवर्ट भी किया गया और तमाम स्वागत के इंतजाम तो किए जाते हैं क्योंकि 2024 चुनाव भी है और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पर दोबारा सत्ता पर कुर्सी पर आसीन हुए। निश्चित रूप से जनता का एक बहुत बड़ा योगदान रहा है। जनता की सौगात देने के साथ साथ यहाँ पर बेहतर कार्य योजना पर विस्तार भी चर्चा भी होगी, रात्रि भोज भी होगा और शाम को रात को 9 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिल्ली के लिए रवाना भी हो जाएंगे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गौरव श्रीवास्तव जुड़े थे लखनऊ से। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। उत्तर प्रदेश में गर्मी लोगों के पसीने छुड़ा रही है, सड़क पर निकलना मुश्किल हो गया है। भीषण गर्मी ने लोगों को घरों में कैद कर दिया है। बाहर निकलने पर लू का खतरा बरकरार है। आधी मई ने ही लोगों के पसीने निकाल दिए और आंसू भी निकाल दिए हैं। अभी जून पूरा बाकी है। नोएडा में 15 मई इस सीजन का ही नहीं बल्कि पिछले 10 सालों का दूसरा सबसे गर्म दिन रहा है। कुछ यही स्थिति गाजियाबाद की भी रही है। रविवार को इस सीजन में सबसे अधिक तापमान रिकॉर्ड किया गया है। बांदा में तो तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। वहां पर रविवार को तापमान 49 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया। लखनऊ में लोगों को गर्मी ने बेहाल कर दिया है और तापमान एक बार फिर 44 के पार पहुंच गया है। नोएडा में तापमान सामान्य से 5 डिग्री अधिक होकर 45.6 डिग्री दर्ज किया गया है। तो लोग गर्मी से बेहाल है। चिलचिलाती धूप लोगों को घरों में कैद करने के लिए मजबूर कर रही है। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता हिमांशु जुड़ चुके हैं गोरखपुर से। हिमांशु, गोरखपुर की बात करी जाए तो कितना तापमान दर्ज किया जा रहा है, क्योंकि दिल्ली से सटे इलाकों में तापमान अपने चरम पर है, 50 डिग्री के आसपास दर्ज किया जा रहा है। गोरखपुर में क्या हाल है?
हिमांशु, आप मुझे सुन पा रहे हैं? हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है संवाददाता से। तो लगातार गर्मी लोगों की हालत खराब कर रही है। अगर देखा जाए दिन के समय सन्नाटा देखने को मिलता है, लोग जरूरी काम से ही सिर्फ बाहर निकलते हुए नजर आते हैं। सुबह और शाम ही सड़कों पर चहल पहल दिखाई देती है। लोग गर्मी से बेहाल हैं। जहां एक तरफ तेज धूप और लू का कहर है, तो वहीं दूसरी तरफ बिजली आपूर्ति बाधित होने से भी लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। लगातार बिजली कटौती से भी लोग परेशान है, भीषण गर्मी से परेशान है, बाहर निकलना लोगों का मुश्किल हो गया है। और अगर बात करें उद्योग धंधों की तो बार बार बिजली की कटौती से उन पे भी काफी असर पड़ रहा है। गर्मी से बुरा हाल है लोगों का। अलग अलग जिलों की बात करें तो दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, लखनऊ, बांदा सभी जगह अपने चरम पर है गर्मी। और इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता हिमांशु जुड़ चुके हैं गोरखपुर से। हिमांशु, गोरखपुर की बात करी जाए तो भीषण गर्मी का कहर वहां पे भी देखने को मिल रहा है। पारा कितना दर्ज किया गया है, लोगों का हाल कैसा है?
बता दें कि रविवार को जो है सबसे
रविवार को 42 से 43 डिग्री के पास टेम्परेचर पाया गया है और लोग सड़कों पर निकलना कम कर दिए हैं और सुबह ही शाम में अपना काम करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इतना गर्म रह रहा है कि अमूमन आपको बता दें कि ठीक है कि बहुत जरूरी पड़ने पे ही लोग घरों से बाहर निकलना है, अन्यथा बाहर निकलने के लिए जो है अवॉइड करने की कोशिश करें बाहर निकलना।
जी, अगर बात करें तेज गर्मी की वजह से लोगों की सेहत पे भी काफी असर पड़ता है, तो इस बार क्या ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है, लोगों की तबीयत पे भी असर पड़ रहा है?
जी ठीक है, आपको बता दें कि पूरी तरह से गर्म का जो है लोगों की सेहत पे बहुत बुरा असर पड़ रहा है और इससे जो है आपको बता दें कि रोजाना ही 50 से 60 मरीज जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में पहुंच रहे हैं, जिनको
जी हिमांशु, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी
जी जी, तो अब बिजली भी बातें तो हो रही, बिजली कटौती भी देखने को मिल रही है, भीषण गर्मी है और आपूर्ति की बात करी जाए तो क्या माहौल देखने को मिल रहा है?
शिखा, गर्मी की वजह से लोकल फॉल्ट की समस्याएं बढ़ गई हैं, अधिकतर ट्रांसफार्मर भी जल जा रहे हैं। हालांकि सीएम योगी ने आदेश भी किया हुआ था कि किसी भी हालत में कटौती ना की जाए, लेकिन इसके बावजूद शहरी क्षेत्र में ही बात कर रहे तो 5 से 6 घंटे की कटौती जो है लाजमी हो चुकी है और रोजाना ही 5 से 6 घंटे की कटौती हो रही है। ऐसे में जनता पूरी तरह से त्रस्त है, पब्लिक पूरी तरह से त्रस्त है, आम जनता जो है गर्मी से बेहाल हो जा रहे हैं और साथ ही इसके साथ जो है डायरिया की बहुत ज्यादा दिक्कतें आ रही हैं, लोगों को पेट दर्द और उल्टी की समस्याएं यहाँ आ रही हैं और जिससे मेडिकल कॉलेज की बात करें या सदर हॉस्पिटल की, ज्यादा 50 से 60 की तादाद में डेली डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में ही जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता गोरखपुर से हिमांशु जुड़े थे। तो अलग अलग जिलों में अलग अलग तापमान तो दर्ज किया जा रहा है, लेकिन एक समानता है भीषण गर्मी, और भीषण गर्मी ने लोगों की सेहत पे भी काफी असर डाला है। आपको बता दें कि अलग अलग बीमारियों से ग्रसित होते हुए नजर आ रहे हैं लोग, और जिसकी वजह से अस्पतालों के चक्कर काटते हुए नजर आ रहे हैं और भीषण गर्मी से घरों में भी कैद होने को मजबूर है लोग। आपको बता दें कि बाजारों में भी पूरा दिन गर्मी की वजह से सन्नाटा पसरा रहता है, लोग घरों से बाहर नहीं निकलते हैं, जिसकी वजह से काफी नुकसान भी हो रहा है व्यापारियों का। लोग घरों में कैद हैं और सिर्फ शाम के समय ही चहल पहल देखने को मिलती है सड़कों पे। लेकिन बिजली कटौती की वजह से जो फॉल्ट आता है, टेक्निकल इशू आता है, उसकी वजह से लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वो सुबह हो, दिन हो, शाम हो या रात हो, बिजली चले जाने की वजह से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि एक तरफ भीषण गर्मी है। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता उपेंद्र अस्थाना जुड़ चुके हैं कानपुर से। उपेंद्र, कानपुर की बात करी जाए तो कितना तापमान कानपुर में दर्ज किया जा रहा है और भीषण गर्मी के क्या कुछ नुकसान देखने को मिल रहे हैं?
जी हाँ, शिखा पता चला कानपुर में जो है इस टाइम 49 डिग्री सेल्सियस जो तापमान जो है इसका टेम्परेचर इतना बढ़ा हुआ है इस टाइम कानपुर में। और कानपुर के आसपास जो क्षेत्र बने हुए हैं, ये एक इंडस्ट्रियल एरिया है कानपुर, ये जो यहाँ के फैक्ट्री इलाका जो बना हुआ है यहाँ पे, उसकी चिमनियों से जो निकलने वाला धुआं है उसका टेम्परेचर एक अलग हुआ है। और उसका बिजली कटौती जो है वो लगातार बिजली से 7 से 8 घंटा का कटौती जो है वो कानपुर में बिजली में हो रही है।
7 से 8 घंटे की कटौती हो रही है, इससे उद्योग पे कितना फर्क पड़ रहा है? क्योंकि जिस तरह से इंडस्ट्रियल एरिया है कानपुर, तो वहां पे काफी नुकसान भी उठाना पड़ रहा होगा व्यापारी और व्यवसायियों को।
जी शिखा, आप सही कह रहे हैं कि जब 7 से 8 घंटा जब बिजली कट रही है उसके बाद जो व्यापारी है वो डीजल से जो अपने जनरेटर के माध्यम से जो कारखाना इसका चालू कर रहे हैं और डीजल पेट्रोल के जो बढ़ते दाम लगातार बढ़ते चले आ रहे हैं, उसको लेकर कहीं ना कहीं जो फैक्ट्री मालिक है वो अपना जो प्रोडक्ट है उसको और ज्यादा कॉस्टली करेंगे और जब वो कॉस्टली करेंगे तो लोगों की महंगाई और जेबों में भारी पड़ेगी।
बाजारों के हाल कैसे देखने को मिल रहे हैं? क्या सुबह और शाम लोग घर से बाहर निकल रहे हैं कि उसमें भी कतरा रहे हैं?
जी शिखा, आपको पता चला जहाँ पे मैं खड़ा हूँ इस टाइम प्रेजेंट टाइम में ये कानपुर दक्षिण क्षेत्र का बर्रा राम गोपाल चौराहा है, ये दक्षिण से सबसे बड़ा चौराहा है। अपने कैमरा पर्सन से कहूंगा कि दिखाए कि पूरे चौराहे पे किस तरीके से सन्नाटा पसरा हुआ है। यहाँ पर लोग निकलना नहीं चाहते धूप में, इतना टेम्परेचर बढ़ा हुआ है। स्कूली बच्चे जो जा रहे हैं, स्कूली बच्चों का जो आपको देखते चले कि नगर निगम द्वारा यहाँ पे किसी तरीके से पेयजल की जो व्यवस्था है वो नहीं की गई अभी तक, पता किन कारणों से नहीं की गई है, ये अब जिला प्रशासन पर एक सवाल उठता है।
जी, अगर स्कूलों की बात करें तो स्कूलों में क्या कुछ राहत दी गई है बच्चों को?
जी, पहले से जिला अधिकारी के जो आदेश थे कि जो है उसकी टाइमिंग चेंज करी जाए, 10-12 बजे तक करी जाए। अब 12 बजे का ये हाल है कि अभी 11 नहीं बजा हुआ है और टेम्परेचर 49 डिग्री सेल्सियस कानपुर का इस टाइम है और गार्जियन जो है वही परेशान है, क्योंकि जो इस टाइम जो है जो बीमारी से बच्चे और बुजुर्ग जो है वो लगातार परेशान होते चले आ रहे हैं।
जी जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ कानपुर से संवाददाता उपेंद्र अस्थाना जुड़े थे। तो बच्चों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि कोविड काल के बाद अब एक बार फिर से फिजिकल रूप से स्कूल और क्लासेस शुरू तो हो गए हैं, लेकिन इस बार भीषण गर्मी का कहर देखने को मिल रहा है, जिसके बाद लोगों को काफी चिंताएं तो सता रही हैं, उनकी सेहत पर भी असर पड़ रहा है। तो वहीं स्कूली बच्चे भी गर्मी से काफी परेशान नजर आ रहे हैं। चाहे स्कूल की टाइमिंग में बदलाव किया गया है, 7 बजे से 12 बजे तक का समय किया गया है, लेकिन 11 बजे 10 बजे ही जो चिलचिलाती धूप होती है वो लोगों को काफी परेशान करती है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime tv.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।